आखिरकार युवराद सिंग किसे चाहते हैं अपनी बायोपिक में हाई दिस इस मी मनू एंड यूव वाचिंग बूगल बॉलिवर्ट अगर मैं युवराद सिंग की बात करूँ तो मेरी जुबाँ पर सर्फ एक ही लाइन आती है दा बेस्ट क्रिकेटर और हो भी क्यों ना क्योंकि मैदान में तो इन्होंने काफी सारे बैटल लड़े ही है लेकिन असल जिंदगी में भी काफी बड़े बड़े बैटल इन्होंने लड़े हैं जी हाँ आप लोग बिल्कुल साही समझ रहे हैं मैं बात कर रही हूँ क्रिकेट की दुनिया की तो वो काफी अच्छे क्रिकेटर हैं और काफी सारे अवार्ड्स उन्होंने क्रिकेट की इंडस्ट्री में भी अपने नाम किये हैं वो सब चीजों में बहुत परफेक्ट है लेकिन अब तो वो खुद का बिजनस भी रन कर रहे हैं लेकिन अगर मैं बात करती हूँ अब उनके बॉलिवुड के काम की तो उनका कोई प्लान नहीं है बॉलिवुड में आने काल लेकिन उनके उपर एक बायोपिक भी बनाई जा रही है हमने काफी सारे स्पोर्ट्स पर बायोपिक जरूर देखी होगी और काफी सारे स्पोर्ट्स परसन पे भी जैसे कि मैं बात करती हूँ मूवी दंगल की, चाय मैं बात करूँ MS धोनी दा अंडोल स्टोरी की लेकिन अब युवराद सिंग की लाइफ पर भी बनने जा रही है बायोपिक, हलाकि इसका नाम अभी फाइनलाइज नहीं हुआ है लेकिन अपनी बायोपिक के लिए हर किसी की कोई ना कोई ख्वाइश जरूर होती है वही युवराज सिंकी भी एक इख्वाईश है कि कोई बड़ा सूपरस्टार उनकी बायोपिक में उनके करेक्टर को पॉट्रे करे अगर मैं क्रिकेटर युवराज की बात करूँ तो उनका कहना ये है कि वो चाहते हैं कि रनबीर कपूर या फिर रितिक रोशन ही उनका करेक्टर पॉट्रे करे वही करन जोहर जो उनकी मुवी को बनाने जा रहे हैं उनका कहना ये है कि मैं किसी फ्रेश टैलेंट को चूज करना चाहता हूँ तो अब ये तो एक जंगे मैदान है तो देखना ये होगा कि कोई फ्रेश फेस या फिर रितिक या फिर रनबीर आपको देखने को मिलेंगे युवराज की बायोपिक में और क्या आप भी मेरी तरह युवराज सिंग के फैन है और उनकी बायोपिक को देखने के लिए काफी साधा एक्साइड़ है और अगर ऐसा ही है तो just give me your feedback and for more Bollywood updates watch Google Bollywood